नवश्कार मैं सूक्रती रोय चैटल जी और बोल्स कैवे आप सभी का स्वागत है मुँ में सफेद रंग की परत जोकी कैंडिडा अल्बिकंस नामक फंगल के कारण होती है उसे ओरल थ्रश कहते हैं ये हर उम्र के लोगों को प्रभावत कर सकती है ये स्थती के pH बैलन्स के असंतुलित होने कारण उत्पन होती है या फिर ये किसी शाररिक स्थती का भी लक्षन है लेकिन अगर घरेलो उपचार काम नहीं करते तो आपको डॉक्टर के पास जाकर इलाज जरूर करवाना चाहिए इस स्थती में मूँ में दर्द होता है और कुछ भी खाना पीना मुश्किल हो जाता है बता दें कि नारियल के तेल से कुला करने से भी मूँ में इस सफेद परत को खत्म किया जा सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि नारियल में मौझूद एंटी फंगल गुण इस्ट इंफेक्शन को ठीक करने में मदद करता है सुबह उठकर खाली पेटी नारियल के तेल को मूँ के अंदर लगाए और 10-15 मिनट के बाद उसे थूक दे साथी दही का सेवन करने से भी शरीर में प्रोबायोटिक्स का उत्पादन बढ़ता है प्रोबायोटिक्स भी फंगल इंफेक्शन को ठीक करने में मदद करते हैं लेकिन दही में नमक न मिला दही की एक चमच मूँ में रखें और उसे निगलने से पहले 5 मिनट तक मूँ में ही रहने दें उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें